प्रिय जिज्ञासुओं, आज मैं पुनः एक और व्याख्यान के लिए आप के सामने उपस्थित हूँ। आप सभी लोगों को इस ऑनलाइन कक्षा में मैं स्वागत करता हूँ। पिछले व्याख्यान में वृद्धि संधि की चर्चा हुई थी। उसी क्रम में एक सूत्र देते हैं, उपसर्गा क्रिया योगी। उपसर्ग संज्ञा करने का यह सूत्र है। कहता है, क्रिया के योग में उपसर्ग संज्ञा हुआ करती है। किनकी होती है? तो वृत्ति में लिखते हैं प्रादय, प्रादिगण, प्रा परा अस अवनिस निर्दुर इत्यादि। ये यदि क्रिया के योग में आए हों, क्रिया के साथ इनका योग हुआ हो तो उपसर्ग संज्ञक हुआ करते हैं। उपसर्ग संज्ञा करने का फल आगे बताएंगे। इसके बाद एक दूसरा सूत्र देते हैं, भूवादयो धातवः। यह धातु संज्ञा करने का सूत्र है और कहते हैं क्रियावाची भू वा आदि की धातु संज्ञा हुआ करती है। वृत्ति में लिखते हैं भूआदयः क्रियावाचिनो भ्वादयः धातु संज्ञाः स्युः। क्रियावाची भू वा आदि धातु संज्ञक हुआ करते हैं। क्रियावाची कहने का आशय यह है कि अगर यहाँ पर क्रियावाची शब्द न कहते वृत्ति में, तो भू जो संज्ञावाचक हैं उनकी भी यहाँ पर धातु संज्ञा हो जाया करती। तो भू संज्ञावाची भू आदि की धातु संज्ञा न हो, इसके लिए क्रियावाचिनः पद का प्रयोग किया गया है।
उपसर्ग संज्ञा और धातु संज्ञा करने का फल क्या है? तो आगे बता रहे हैं उपसर्गादृति धातु। उपसर्गादृति धातु, उपसर्ग से ऋकार आदि धातु परे होने पर क्या होता है, यह स्पष्ट नहीं है। तो इसके लिए आद गुण से हम आत का अनुवर्तन कर लेंगे, जो उपसर्गात का विशेषण होगा। तो इसका मतलब होगा अवर्णांतात उपसर्गात। और वृद्धि रेचि से वृद्धि का अनुवर्तन कर लेंगे। एकः पूर्व परयोः का अधिकार चल ही रहा है, तो अवर्णांत उपसर्ग से परे ऋकारादि धातु होने पर पूर्व और पर दोनों के स्थान में वृद्धि रेखादेश हुआ करता है। प्रयोग देते हैं प्रार्छति, प्रारिच्छति। यहाँ पर भी आद गुण से गुण प्राप्त होता है, क्योंकि रकार उत्तरवर्ती अवर्ण है और उससे परे ऋकार अच विद्यमान है, जिस कारण से आद गुण से गुण की प्राप्ति होती है। किंतु यह जो ऋकार है, अच ऋकार है, वह ऋकार आदि धातु है, इसलिए और उपसर्गाह क्रिया योगे से प्रा की उपसर्ग संज्ञा हो जाया करती है, जिस कारण से अवर्णांत उपसर्ग से परे ऋकारादि धातु होने के कारण आकार एवं ऋकार इन दोनों के स्थान में वृद्धि रेखादेश होगा। और यह वृद्धि रेखादेश स्थानीय अंतरतमः और उरण रपरः की सहायता से रपर प्रवृत्त होकर के आर हो जाएगा और प्रयोग बनेगा प्रार्छति। वृद्धि संधि का प्रकरण समाप्त हुआ। इसके पश्चात एक दूसरी संधि प्रारंभ होती है, पररूप संधि। पररूप संधि विधायक सूत्र है एनि पररूपम।
एन एन प्रत्याहार है और सप्तमी विभक्ति में है, अर्थात एन परे होने पर। एन परे होने पर क्या होता है? पररूपम, पररूप हो जाया करता है। इसके लिए आद गुण से आद का अनुवर्तन करते हैं और उपसर्गादृति धातु से उपसर्गात का अनुवर्तन कर लेते हैं और एकः पूर्व परयोः का अधिकार है और अर्थ होगा सूत्र का अवर्णांत उपसर्ग से परे एन प्रत्याहार का वर्ण होने पर पूर्व और पर दोनों के स्थान में पररूप एकादेश हो। वृत्तिकार लिखते हैं, आत उपसर्गात एनादौ धातौ परे पररूपमेकादेशः स्यात्। उदाहरण देते हैं, प्रेजते उपोषति। यहाँ पर रकारोत्तरवर्ती आकार अवर्ण है और एजते का एकार अच विद्यमान है, इसलिए आद गुण से गुण की प्राप्ति होती है। किंतु उपसर्गाह क्रिया योगे से प्रा की उपसर्ग संज्ञा और उससे परे एन प्रत्याहार का वर्ण एकार विद्यमान है, जिस कारण से प्राप्त आद गुण से गुण को बाध कर एनि पर रूपम इस सूत्र से पूर्व और पर दोनों के स्थान में पररूप एकादेश होकर प्रेजते प्रयोग सिद्ध होता है। इसी तरह से पकार उत्तरवर्ती अकार अवर्ण है और उससे परे ओषधि का ओकार अच है, आद गुण से गुण प्राप्त होता है, किंतु उपसर्गाह क्रिया योगे से उप की उपसर्ग संज्ञा और उससे परे ओषधि एन का ओकार एन प्रत्याहार का वर्ण है, जिस कारण से एन पर रूपम से पूर्व और पर दोनों के स्थान में पररूप हो करके उपोषति प्रयोग सिद्ध होता है। इसके बाद अगला सूत्र है अचोन्त्यादि टी। टी संज्ञा करने का सूत्र है, कहता है कि अचाम मध्य यह अंत्यः स आदि यस्य तट्टि संज्ञम स्यात्। अचों के बीच में, अचाम मध्य अचों के बीच में यह अंत्यः सह, जो अंतिम अच है वह आदि ही यस्य, आदि में है जिसके, वह आदि में है जिसके, उसकी टी संज्ञा हो। अगर वह किसी के आदि में ना हो तो फिर वह अपने आप में आदि और अंत दोनों होगा। क्यों? क्योंकि देवदत्तस्य एक एव पुत्रः स एव ज्येष्ठः स एव कनिष्ठः, वही ज्येष्ठ है वही कनिष्ठ है। तो अगर अकेला है, अचों के मध्य में अंतिम अच, वह किसी के आदि में नहीं है, तो वह अपने आप में आदि भी होगा और अंत भी होगा। प्रयोग के माध्यम से हम आगे देखेंगे। इसी क्रम में वार्तिक देते हैं शकंध्वादिषु पररूपम वाच्यम। टी संज्ञा का क्या प्रयोजन है, क्यों की गई टी संज्ञा, इसका फल बताते हैं। कहते हैं सकंध्वादिषु पररूपम वाच्यम, शकंध्वादियों में पररूप कहा जाना चाहिए। शकंधुआदि ये गण है और वह जो पररूप होता है वह टी को समझना चाहिए। तच्चटे, और वह टी को समझना चाहिए।
प्रयोग है शकंधो करकंधो। शकंधो शक जाति का कुआँ, करकंधो कर जाति विशेष का कुआँ। अंधु का अर्थ होता है कुआँ। शक अंधो। सबसे पहले हमें टी संज्ञा करनी होगी। अचोन्त्यादि टी के अनुसार ककार उत्तरवर्ती अकार की टी संज्ञा हो गई और उससे परे अंधो का आकार विद्यमान है, इसलिए शकंध्वादिषु पररूपम वाच्यम तच्चटेह इस सूत्र से पूर्व और पर दोनों के स्थान में पररूप होकर के शकंधु प्रयोग सिद्ध होता है। इसी प्रकार करकंधु भी सिद्ध होगा। एक प्रयोग है मनीषा, मनस धन ईशा। अगर हम मनस धन ईशा ऐसा अज्झीनम पर व्यंजनम परेण संयोज्यम इस मान्यता से इसको मिला देते तो मनसीषा प्रयोग सिद्ध होता, लेकिन यह प्रयोग अनिष्ट है, ऐसा प्रयोग लोक व्यवहार में नहीं पाया जाता था। तो सबसे पहले हमें टी संज्ञा करनी होगी आचोन्त्यादि टी से। आचोन्त्यादि टी से मकार उत्तरवर्ती अकार और नकार उत्तरवर्ती अकार, अचों के मध्य में जो अंतिम अच है नकार उत्तरवर्ती अकार, वह किसके आदि में है? अस के आदि में है, इसलिए अस की टी संज्ञा हो जाएगी। और जब अस की टी संज्ञा हो जाएगी तो तच्चटे, पूर्व और पर दोनों के स्थान में पररूप एकादेश और वह पररूप टी को होता है। इसलिए अस और इकार के स्थान में पररूप होकर के प्रयोग बन जाएगा मनीषा। आगे वृत्तिकार लिखते हैं आकृति गणोयम। यह आकृति गण है। आकृति गण कहते हैं एक जैसे कार्य वाले प्रयोगों का समूह, पदों का समूह। जिन जिन पदों में एक जैसा कार्य हुआ करता है उन सबको एक समूह में रख दिया जाता है, उसे ही कहते हैं आकृतिगण। तो यहाँ पर प्रत्येक शब्दों का उल्लेख सूत्रकार वृत्तिकार ने नहीं किया है, तो हमें जहाँ भी पररूप जैसी स्थिति, जिन पदों में पररूप जैसी स्थिति दिखलाई दे, वहाँ या उसे हम आकृतिगण में समझ लेते हैं। प्रयोग है मार्तंडः। अंडः तकार उत्तरवर्ती अकार की टी संज्ञा अचोन्त्यादि टी से और उससे परे अंडः का आकार विद्यमान है। इसलिए पूर्व और पर दोनों के स्थान में शकंध्वादिषु पररूपम वाच्यम तच्चटेह इस सूत्र से, इस वार्तिक से पूर्व और पर दोनों के स्थान में पररूप होकर के मृतंड बना और उसके बाद तत्र भवः अर्थ में अण प्रत्यय या अपत्य अर्थ में अण प्रत्यय करने पर तद्धितेष्वचामादेह इस सूत्र से आदि यच की वृद्धि और उरण रपरह से रपर प्रवृत्त होकर के मार्तंडः प्रयोग सिद्ध होता है। अगला सूत्र है ओमानोश्च। ओमानोश्च सूत्र कहता है कि और ओम एवं आन परे होने पर। वृत्ति में लिखते हैं ओम आनि चात परे पर रूपम एकादेश स्यात्। एनि पर रूपम से पररूप का अनुवर्तन कर लेंगे और एकः पूर्व परयोः का अधिकार है और तब अर्थ होगा कि आवरण से ओम और आन परे होने पर पूर्व और पर दोनों के स्थान में पररूप एकादेश होता है। प्रयोग देते हैं शिवाय ओम नमः। शिवाय ओम नमः। ओम नमः यहाँ मौनुस्वार से मकार को अनुस्वार होकर वा पादांतस्य से वैकल्पिक पर्ण समर्ण होकर के शिवायो नमः प्रयोग बनता है। विच्छेद करेंगे। शिवाय ओम ओम नमः। यकार उत्तरवर्ती आकार से परे एच प्रत्याहार का वर्ण होने के कारण पूर्व और पर दोनों के स्थान में वृद्धि रेखादेश हो जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर ओम यकार उत्तरवर्ती आकार से परे ओम परे होने के कारण ओमानोश्च इस सूत्र से पूर्व और पर दोनों के स्थान में पररूप हो करके शिवायोम नमः प्रयोग बनता है। शिवे शिव इह। ये जो आकार है यह आन का आकार है, नकार की संज्ञा और तस्य लोपः से लोप होकर के बचता है केवल आकार। आ इह आद गुण से गुण करके प्रयोग बनता है शिवधन इह।
कुछ लोग यहाँ यह प्रश्न उपस्थित करते हैं कि शिव धन आ, पहले हम यहाँ पर संधि करके अकः सवर्णे दीर्घ से शिवा और शिवाधन ई बराबर आद गुण से गुण करके शिवे ही प्रयोग सिद्ध करते हैं। लेकिन ऐसी स्थिति में जहाँ पर अंतरंग और बहिरंग दोनों कार्यों की एक साथ उत्पत्ति होती है, वहाँ पर अंतरंग कार्य बलवान हुआ करता है। अर्थात अंतरंग की दृष्टि में बहिरंग कार्य असिद्ध हुआ करता है, असिद्धम बहिरंगमंतरंगे। अंतरंग की उपस्थिति में बहिरंग कार्य असिद्ध हो जाया करता है। तो ये अंतरंग क्या है? तो धातु उपसर्गयोः कार्यम अंतरंगम, धातु और उपसर्ग का कार्य अंतरंग कहलाता है। इसलिए पहले हम धातु और उपसर्ग से संबंधित संधि करेंगे, तब जाकर के आधन ही आद गुण से गुण होकर के ए ही बनता है। अब अगला सूत्र आता है अंतादिवच्च, क्योंकि ये जो है आन का आकार ना होने के कारण ओमानोश्च सूत्र की आन का आकार ना होने के कारण ओमानोश्च सूत्र की उपस्थिति नहीं हो रही थी, जिस कारण से अगला सूत्र देते हैं अंतादिवच्च। अंतादिवच्च सूत्र कहता है कि एकः पूर्व परयोः से पूर्व और पर दोनों के स्थान में जो एकादेश हुआ करता है वह पर के आदिवत और पूर्व के अंतवत हुआ करता है। वह पूर्व के अंतवत और पर के आदिवत हुआ करता है। इसका मतलब ये है कि ये जो आकार है और इह का इकार है, यह पूर्व में है और इह का इकार पर में है। तो ये जो एकादेश हुआ वह पूर्व के अंतवत अर्थात इसके रहते इसके रहते आन के कारण जो कार्य हुआ करता है, वही कार्य एकादेश होने के बाद भी हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार पर के आदिवत अर्थात पर के कारण जो कार्य हुआ करता था, वही कार्य इस एकादेश होने के बाद भी हो जाएगा। यह अर्थ हुआ अंतादिवच्च सूत्र का। और तब जो है यहाँ पर हम आनत्व मान करके ओमानोश्च सूत्र से पूर्व और पर दोनों के स्थान में पररूप हो करके प्रयोग बनता है शिवे ही। प्रिय शिक्षार्थियों, आज के व्याख्यान में आपने वृद्धि संधि के विस्तारक सूत्र के रूप में ने उपसर्गादृति धातु इत्यादि देखा और उसके बाद पररूप संधि की चर्चा आपने सुनी, पररूप संधि को समझा। अब इसके पश्चात शेष अगले व्याख्यान में बहुत बहुत धन्यवाद।